नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का Study IQ Academy स्वागत है। यहाँ पर राजस्थान 2022 में नई वैकेंसी का नोटिफिकेशन आ चुका है, राजस्थान कर्मचारी निगम भर्ती। तो ये भर्ती महत्वपूर्ण भर्ती है। इसमें पदों की जो है संख्या टोटल ऑल ओवर इंडिया में जो है अड़तीस सौ सैंतालीस पदों पे वैकेंसी है। उनमें से राजस्थान में भी नोटिफिकेशन निकला है कुछ पदों पे। और कौन कौन सी पोस्ट होगी, एक तो होगी UDC, एक होगी Steno और एक होगी MTS। तो तीन पोस्टों पर यह भर्ती निकाली गई है, जिसके फॉर्म 15 जनवरी से 15 फरवरी तक भरे जाएंगे। इसमें योग्यता 10वीं, 12वीं और आपकी ग्रेजुएशन होगी। अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग योग्यता है। तो सारी जानकारी बताऊंगा और इसके सिलेबस और इसकी एग्जाम पैटर्न के दिन ही जानकारी चाहिए आपको तो कमेंट अभी तुरंत कर दीजिए, उनकी भी वीडियो मैं अलग से बना दूंगा, क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में दूंगा तो ठीक है, आ गई समझ में। चलिए, ये रही महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन आज का। तो कर्मचारी राज्य बीमा निगम, तो ये वैकेंसी निकाली गई है, देख सकते हैं यहाँ पर पंचदीप भवन, भवानी सिंह रोड, जयपुर क्षेत्रीय कार्यालय। तो यहाँ से ये वैकेंसी निकाली गई है। तो वैकेंसी में क्या क्या है, requirement to the post of upper division clerk यानी कि UDC, stenographer and multitasking staff यानी कि MTS के पदों पर भर्ती है राजस्थान रीजन। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये वैकेंसी निकाली गई है। ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा शुरू और वेबसाइट का नाम है W W dot E S I C. तो यहाँ पर ये वेबसाइट आपने देख ली है, वेबसाइट का नाम आपने देख लिया E S I C dot N I C dot in, ठीक है। तो इससे आप फॉर्म भर सकते हैं। Upper division clerk, UDC, Steno और MTS की जो है यहाँ पर रिक्वायरमेंट निकाली गई है। तो चलिए आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। और ये परमानेंट जॉब है, regular basis by direct requirement E S I C as under, ठीक है। डिटेल ऑफ वैकेंसी, ये राजस्थान में जो वैकेंसी है उसकी डिटेल है और अन्य राज्य में भी इसी प्रकार वैकेंसी निकाली है। UDC के यहाँ पर जो पदों की संख्या है टोटल जनरल की सड़सठ पदों पे वैकेंसी है। आप अलग-अलग कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। Steno के पदों की वैकेंसी देखें तो टोटल 15 पदों पे राजस्थान में वैकेंसी है। MTS की बात करें तो यहाँ पर 105 पदों पे वैकेंसी है। तो कैटेगरी वाइज आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आगे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो सारी जानकारी आपको बता देता हूँ। जो पैसे मिलेंगे स्केल ऑफ पे, तो UDC और Steno में लेवल 4 के अनुसार पैसे मिलेंगे 25,500 से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक, ठीक है। कमीशन कैसा रहेगा इनमें पे, सेंट्रल का रहेगा सातवां।
और यहाँ पर MTS की बात करें तो पे लेवल वन रहेगा, अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये आपको पर मंथ मिलेंगे। चलिए अगली खबर देखते हैं। यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो education qualification and other qualification देखिए। UDC के लिए चाहिए a degree of recognise university और इक्वल है, यानी कि आपके पास डिग्री होनी चाहिए B A, B S C, B com, या आपने बी एड, बी टेक वगैरह कर रखा है, बी एस सी कर रखा है, तो आप फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही में आपको चाहिए working knowledge of computer including use of office site and database, ठीक है, तो ये आपको यहाँ पर चाहिए। Steno की बात करें तो ट्वेल्थ पास और इक्वलेंट, यानी कि आप बारहवीं पास होना चाहिए, साथ में आपके पास स्किल होनी चाहिए, आपको बस ये ज्ञान होना चाहिए और ये काम आना चाहिए। डिक्टेशन आपको लिखनी है दस मिनट में अस्सी वर्ड पर मिनट। ट्रांसले ट्रांसपेरेंसी, तो यहाँ पर देख सकते हैं पचास मिनट इंग्लिश, पैंसठ मिनट हिंदी के लिए ओनली ऑन कंप्यूटर्स। तो ये जो लिखी जाएगी कॉम्प्रेशन ट्रांसपेरेशन, तो ये ओनली कंप्यूटर में लिखी जाएगी। MTS की बात करें तो हम बात करें मेट्रिकुलेशन और इक्विवेलेंट पास होना चाहिए, यानी कि दसवीं पास जो अभ्यर्थी है, ठीक है, दसवीं पास अभ्यर्थी MTS का फॉर्म भर सकता है। तो राजस्थान में शानदार मौका है आपको नौकरी पाने का केंद्र सरकार की, ठीक है। ये वैकेंसी बहुत अच्छी है, आप ज़रूर फॉर्म भरें जो भी विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं। जो एज लिमिट चाहिए UDC और Steno की अठारह सत्ताईस एज लिमिट है, तो आप फॉर्म भर सकते हैं पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस के अनुसार। MTS की अठारह से पच्चीस साल के जो भी पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस के अनुसार है, फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जो छूट दी गई है S C S T O B C P W D candidate को अलग अलग आप देख सकते हैं। एक्स सर्विसमैन को भी दी गई है, अदर कैटेगरी को भी इस प्रकार दी गई है। सभी विद्यार्थी फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर ये महत्वपूर्ण है, फॉर्म किस प्रकार भरना है ये आप पूरी पीडीएफ ले सकते हैं। ये पीडीएफ हमारे Telegram group study IQ academy में मिल जाएगी, आप वहाँ से ले लेना। फॉर्म आप देख सकते हैं S C S T P W D department candidate, female candidate and ex serviceman, यानी कि सभी कैटेगरी की लड़कियां, डिपार्टमेंट के candidate, ex serviceman, S C S T और पी डब्ल्यू डी के कैंडिडेट, ये यहाँ पर दो सौ पचास रुपये चार्ज लगेगा। सभी लड़कियों के S C S T O B C general किसी भी कैटेगरी के उनके ढाई सौ रुपये हैं। और अदर कैटेगरी है जैसे कि ओ बी सी हो गया आपकी, और जितनी भी अलग अलग कैटेगरी है उनकी जो फीस लगेगी वो पाँच सौ रुपये लगेगी, ठीक है। चलिए, और क्या है यहाँ पर जो एग्ज़ाम होगा, मोड ऑफ पेमेंट होगा वो ऑनलाइन होगा और एग्ज़ाम भी ऑनलाइन होगा, ठीक है। तो ये जानकारी आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थी जो कि मैंने आपको बताई है।
आशा करता हूँ आपको यहाँ पर, और फॉर्म भरते समय आपको थंब इंप्रेशन भी लगाना होगा, इसमें बहुत सारी चीज़ें आपसे मांगी जाएगी। तो फॉर्म कैसे भरना है सारी जानकारी मैं आपको बताऊंगा, इसलिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए, आप आपको सारी जानकारी अवेलेबल करा देंगे। तो यहाँ पर देखिए और भी सारी जानकारी, और यहाँ पर no T A D A will be paid any candidate including S C S T candidate for appearing in the examination, यानी कि इस एग्जाम में आपको टी ए और डी ए यानी कि ट्रैवलिंग अवेयरेंस आपको मिलता है, यानी कि जो खर्चा मिलता है आने जाने का वो यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है no T A and D A will be paid any candidate including, यानी कि इनको भी इंक्लूड कर रहे हैं, इनको भी नहीं मिलेगा S C S T candidate for appearing in the examination, तो किसी को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं चॉइस ऑफ सेंटर वंस, तो यहाँ पर आप चॉइस कर सकते हैं एग्जाम सेंटर वगैरह, ये आप देख सकते हैं। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, ये सारी जानकारी मैं अलग वीडियो में बना दूंगा ताकि आप लोगों के लिए क्वालिफिकेशन मार्क्स क्या होंगे सारी जानकारी आपको अलग से बता दूंगा। ये वीडियो बड़ी हो जाएगी, इसे समझ में भी नहीं आएगा, फिर आप लोगों को किचपिच हो जाएगा और इतनी बड़ी वीडियो कोई देखता नहीं है। आप लोगों ने मुझे सजेशन दिया था कि सर आप छोटी वीडियो बनाया करो ताकि हम आम, आम, आराम से देख सकें। तो दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी एक बार कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। फॉर्म आपके फिल होंगे कब से कब होंगे, तो आपके दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म सबमिशन, तो यहाँ लिंक एक्टिव जो होगा वो 15 जनवरी 2021 है और आपकी जो क्लोजिंग डेट है वो होगी 15 फरवरी 2021। तो ये यहाँ पर महत्वपूर्ण अपडेट है आप लोगों के लिए, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो है न्यूज़ थी। ये न्यूज़ आपको कैसी लगी एक बार कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। न्यूज़ पसंद आई है तो ऐसी न्यूज़ मैं लगातार आपके लिए ले आता रहूँगा और एक और बड़ी भर्ती की जानकारी मैं आपको दिन में देने वाला हूं, तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए। ये वैकेंसी होगी बहुत बड़ी, एन जे एन, उसके अलावा एस एम टी एस चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी, हर प्रकार की भर्ती की अपडेट आपको दिन में देने वाला हूं, जो कि होगी 2022 की सबसे बड़ी भर्तियां, उसकी जानकारी मिलेगी, खुशखबरियां आपके चरणों में होगी दोस्तों। तो लगातार बने रहिए Study IQ Academy channel के साथ, और पीडीएफ लेनी है तो हमारे Telegram group study IQ academy को ज्वाइन कर लीजिए अभी।